जिस फिल्म 12th Fail की चर्चा कोई मीडिया नहीं कर रहा था, जिसके एक्टर हीरो vikrant massey के बारे में कंगना रनावत ने अपशब्दों का इस्तेमाल किया था, उन्हें कॉकरोच तक बताया था, आज वो 12th Fail दर्शकों में अपनी जगह बना रही है। वो 12th Fail एक खूबसूरत इंस्पिरेशन साबित हो रही है हर वो शख्स के लिए जो जिंदगी में हारा हुआ है। वो 12th Fail हम सबको एक शब्द का मंत्र दे रही है और वो एक शब्द है रीस्टार्ट। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, कंगना रनावत की फिल्म तेजस को बड़े-बड़े मंत्रियों ने प्रमोट किया, मीडिया ने प्रमोट किया और vidhu vinod chopra की फिल्म 12th Fail की चर्चा हमने कहीं नहीं सुनी। कई लोग यह भी नहीं जानते थे यह फिल्म किस बारे में है, मगर यह फिल्म आई, इसने अपनी जगह बनाई और उसने कंगना रनावत के अहंकार का चकनाचूर कर दिया। मगर दोस्तों, आज का दिन कंगना रनावत, उनके अहंकार या नफरती सोच की बात करने का दिन नहीं है। आज का दिन है 12th Fail की चर्चा करने का। वो फिल्म जो युवाओं के लिए एक जबरदस्त इंस्पिरेशन साबित हो रही है। दोस्तों, इस फिल्म में एक सीन है जब manoj kumar sharma या vikrant massey जो हैं वो मसूरी जाते हैं अपनी फ्रेंड shraddha sharma से मिलने, और श्रद्धा से ये बोलते हैं कि तुम एक बार मुझे I love you बोल दो तो मैं इस दुनिया को फतह कर लूंगा। श्रद्धा उस वक्त तो नहीं बोलती, मगर एक ऐसा लम्हा आता है जब manoj sharma का एक दोस्त कहता है कि ये लड़कियां तुम्हारे साथ तब तक हैं जब तक बाजी तुम्हारे हाथ में है। जिस दिन तुम सब कुछ हार जाओगे ना, ये लड़कियां कभी भी लूजर्स का साथ नहीं देती। और तब श्रद्धा उठकर वहां से चली जाती हैं। manoj sharma उनके पीछे भागते हैं और तब श्रद्धा उनसे कहती हैं कि मनोज, I love you, अब दुनिया पर फतह हासिल कर लो। और यह बात क्यों कही जाती है दोस्तों? क्योंकि manoj sharma जो हैं वो बार-बार आईएएस का एग्जाम दे रहे होते हैं और वो बार-बार प्रीलिम्स के बाद जो है आगे नहीं बढ़ पाते हैं। क्यों? क्योंकि manoj sharma एक गरीब परिवार से आते हैं। वो रहने वाले होते हैं चंबल के बीहड़ के एक गांव के, और बहुत ही गरीबी भरे हालात में वो जी रहे होते हैं। और वो दिल्ली आते हैं आईपीएस बनने, आईएएस की परीक्षाएं देने, और उनकी जिंदगी बहुत संघर्षों भरी होती है। उनके पास 2 जून की रोटी के लिए पैसा तक नहीं होता है, इसीलिए वो एक लाइब्रेरी में साफ सफाई का काम शुरू करते हैं। वहां से नौकरी छोड़ने के बाद वो दिल्ली के मलकागंज में एक आटे की चक्की में काम करते हैं और उसी आटे की चक्की के साथ में उनका बिस्तर होता है, एक बल्ब होता है, और उस बल्ब की रोशनी में वो आईएएस की पढ़ाई करते हैं, आईपीएस की परीक्षा देते हैं।
और क्या आप जानते हैं, manoj kumar sharma की कहानी एक सच्ची कहानी है। यह कहानी है इस manoj kumar sharma की। जी हां, इस manoj kumar sharma और उनकी पत्नी shraddha sharma की, जो आईआरएस ऑफिसर बनती हैं। manoj sharma भी इसी तरह से जिंदगी में संघर्ष कर रहे थे और सिविल सर्विसेज के चौथे अटेम्प्ट में जाकर वो परीक्षा क्लियर करते हैं और आईपीएस ऑफिसर बन जाते हैं। और उनके साथ होती हैं shraddha sharma. वो shraddha sharma जो आईआरएस बन जाती है, यानी इंडियन रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर। और ये पूरी फिल्म दोस्तों एक सच्ची कहानी पर आधारित है। ये फिल्म हमें बताती है कि मोहब्बत हमारे जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत बन सकती है। और आप और हम इस बात को बखूबी जानते हैं, क्योंकि दोस्तों मैं अपने पर्सनल तजुर्बे से कह सकता हूं कि मेरे जिंदगी में जब भी कोई बड़ी चुनौती आई है ना, तो चाहे मेरी पत्नी की मोहब्बत हो, चाहे मेरे बच्चों का प्यार हो, चाहे मेरे मां-बाप की प्रेरणा हो, वो हमेशा मेरी सबसे बड़ी ताकत साबित हुए हैं। और इस फिल्म के लिए श्रद्धा की जो मनोज के लिए मोहब्बत है ना, वो उसकी सबसे बड़ी ताकत साबित होती है। मगर सबसे बड़ी बात, ये फिल्म हमें एक संदेश देती है, चाहे जो भी हो, हार नहीं मानना है। स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की वो कविता थी ना कि हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता चला जाता हूं, गीत यही गाता हूं। यह कविता इस फिल्म में बार-बार सुनाई देती है और यह फिल्म हमें एक शब्द का मंत्र देती है, रीस्टार्ट। मतलब अगर आप जिंदगी में हार भी जाएं तो एक बार फिर अपने संघर्ष को शुरू करें। आप जानते हैं इसमें सिविल सर्विसेज के इंटरव्यू के लिए जब manoj sharma जाते हैं और मनोज से एक इंटरव्यूअर एक सवाल पूछते हैं कि भाई ये सिविल सर्विसेज परीक्षा का आपका आखिरी अटेम्प्ट है और अगर आप इस बार हार गए, इस बार ये परीक्षा आप क्लियर नहीं कर पाए तो क्या करेंगे? तो कहते हैं कि आईपीएस बनना मेरा लक्ष्य नहीं है। अगर मैं आईपीएस नहीं बन पाया तो इसके बाद अपने गांव में जाऊंगा, वहां एक टीचर बनूंगा और वहां के स्टूडेंट्स को समझाऊंगा कि नकल करना गलत बात है। वहां के स्टूडेंट्स को समझाऊंगा कि सच्चाई, ईमानदारी, ट्रूथफुलनेस आपकी सबसे बड़ी ताकत है। सच बोलने का नुकसान आपको हो सकता है, मगर जिंदगी में सच आपकी सबसे बड़ी ताकत होगी। और यही खूबसूरत संदेश हमें 12th fail देती है। दोस्तों मैं कह सकता हूं एक लंबे अरसे के बाद एक ऐसी फिल्म आई है जो हमारे युवाओं को, हमारे यूथ को इंस्पायर करने वाली है।
वो यूथ जो कई बार खुद को हतोत्साहित, नाउम्मीदी से घिरा पाता है, 12th fail हर उस यूथ के लिए एक उम्मीद की किरण है। यह जरूरी नहीं कि आप सिविल सर्विसेज की परीक्षा ही दे रहे हो, नहीं, यह फिल्म हर उस युवा के लिए एक इंस्पिरेशन है, एक प्रेरणा है जो जिंदगी में संघर्ष कर रहा है। और यह फिल्म हर युवा को एक संदेश देती है कि चाहे हालात जो भी हो, आपको लगातार कोशिश करनी है। एक मंत्र है, एक शब्द है जिस पर आपका जोर होना चाहिए और वो है रीस्टार्ट। और आप जानते हैं इस फिल्म में डॉक्टर vikas divyakirti, उनका भी रोल है। वो vikas divyakirti जिनका एक एक शब्द युवाओं के लिए प्रेरणा साबित होता है, और इस फिल्म में उनका भी किरदार है। वो भी सिविल सर्विसेज की जो परीक्षा दे रहे होते हैं विद्यार्थी, उनके टीचर बनते हैं। शायद वो अपना ही किरदार निभा रहे हैं, क्योंकि इस फिल्म में जब अंत में क्रेडिट रोल्स चल रहे होते हैं तब असली manoj sharma की शादी में डॉक्टर vikas divyakirti दिखाई देते हैं। हालांकि उसमें डॉक्टर vikas divyakirti की मूछें हैं, सिर पे बाल ज्यादा हैं, तो उन्हें देखकर भी मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों। और आप जानते हैं इस फिल्म की सबसे अच्छी बात क्या लगी? मैं vidhu vinod chopra की बात करूंगा कुछ देर बाद, इंतजार कीजिएगा। मैं बात करना चाहता हूं परफॉर्मेंसेस की, इस फिल्म के कलाकारों की। दोस्तों, इस फिल्म के हीरो हैं vikrant massey, जो कि manoj kumar sharma का किरदार निभा रहे हैं। कहने को वो फिल्म के हीरो हैं, मगर कभी भी फिल्म पर हावी नहीं होते। वो लगातार इस फिल्म में एक सूत्रधार का काम करते हैं। आप जानते हैं इस फिल्म में उनकी आंखों की जो नमी है ना, वो हर बार फिल्म को देखने वाले दर्शक के लिए एक खूबसूरत, एक खुशनुमा उम्मीद के तौर पर सामने उभर कर आती है। उनकी मासूमियत आपके दिल को छूती है। और इस फिल्म के क्लाइमैक्स से ठीक पहले जब manoj kumar sharma को पता चलता है कि वो सिविल सर्विसेज की परीक्षा क्लियर कर गए हैं, उसके बाद वो जो लम्हा है ना, जब वो जमीन पर बिखर जाते हैं, पूरे सिनेमा हॉल में एक भी ऐसी आंख नहीं थी जो नम नहीं थी। एक अरसे बाद दोस्तों एक ऐसी फिल्म जिसने दिल में जगह बनाई है। और मैं कह सकता हूं दोस्तों, ये साल जो है ना, वो बॉलीवुड के लिए एक बहुत ही खूबसूरत साल है। देखिए, मैं बात गदर टू, जवान या पठान, इन फिल्मों की नहीं कर रहा हूं। इसके अलावा भी रचनात्मकता के जरिए से, क्रिएटिविटी की निगाह से कई खूबसूरत फिल्में आई हैं। मसलन 12th fail तो है ही, इसके अलावा ओ एम जी टू, भीड़, अफवाह।
निहायत ही खूबसूरत फिल्में इस साल हमने देखी हैं और हैट्स ऑफ बॉलीवुड कि आपने इस खूबसूरत अंदाज में वापसी की है। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि vikrant massey के पूरे फिल्मी करियर का यह सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस है, सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस, और मुझे लगता है यह अवार्ड विनिंग परफॉर्मेंस है। मैं एक और एक्टर का नाम लेना चाहूंगा जिन्होंने गौरी भैया का किरदार निभाया है, अंशुमन पुष्कर। दोस्तों, अंशुमन पुष्कर वो एक्टर हैं जिन्हें इससे पहले मैंने जमतारा में देखा था और इधर-उधर ओटीटी वेब सीरीज में मैं उनकी झलक देखते रहता हूं। 30 साल के हैं, एक अरसे से फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं। मैं आज एक बहुत बड़ी बात कहने वाला हूं। मुझे ऐसा लगता है कि अंशुमन अगर अपनी कला को निखारते रहे, अच्छी फिल्मों का चुनाव करते रहे और अगर किस्मत ने उनका साथ दिया तो वो भविष्य के इरफान खान हैं, भविष्य के पंकज त्रिपाठी, मनोज बाजपेयी और नवाजुद्दीन सिद्दीकी हैं। ये इस फिल्म इंडस्ट्री की बदनसीबी है कि एक बहुत ही सामान्य परिवार से आया हुआ व्यक्ति वो शाहरुख खान, आमिर खान, ऋतिक रोशन नहीं बन सकता। मगर अंशुमन को जब आप एक्टिंग करते देखते हैं ना, इस व्यक्ति की आंखों में एक आग है, उनकी जो पूरी बॉडी लैंग्वेज है ना, उसमें आप एक जुनून देखते हैं। और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में अंशुमन पुष्कर एक बहुत ही बेहतरीन अभिनेता साबित हो सकते हैं। तो hats off Vikrant, hats off Anshuman. और एक तरह से कहा जा सकता है इस फिल्म में हर किरदार, हर एक्टर ने बहुत ही खूबसूरती से अपना किरदार निभाया है, चाहे, अ, vikrant massey की मां का किरदार निभाने वाले हों या उनके पिता का किरदार निभाने, छोटे-छोटे रोल्स हैं, बहुत खूबसूरत रोल किया। इनफैक्ट मेधा शंकर, जिन्होंने shraddha sharma का किरदार निभाया है, हालांकि पूरी फिल्म में बहुत ही साधारण सा उनका रोल है, मगर वो एक रोल जब वो अचानक गुस्सा होकर उठ के चली जाती हैं, जब उनको ताना दिया जा रहा होता है कि ये लड़कियां कभी भी लूजर्स के साथ नहीं रहती, तब वो, वो मनोज का चेहरा अपने हाथों में सहेजती हैं और कहती हैं, I love you Manoj, अब इस जिंदगी पर, इस दुनिया पर जीत हासिल कर लो। उस एक सीन में मेधा शंकर में बतौर एक्ट्रेस जो काबिलियत है ना, वो आप देखते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों? चाहे vikrant massey हो, चाहे अंशुमान हो, चाहे मेधा शंकर हो, ये सब बेहतरीन अभिनेता हैं। बस इन्हें जरूरत है मौके की, बस इन्हें जरूरत है अपने प्रतिभा को दिखाने के लिए सही स्क्रिप्ट्स की। ऐसे ढेरों अभिनेता, ऐसे ढेरों अभिनेत्रियां हैं जिन्हें मौका नहीं मिलता, जो बेहतरीन एक्टर्स और एक्ट्रेसेस रहे हैं मगर वो अंधेरे में गुम हो जाते हैं। मैं यही उम्मीद करता हूं कि ये तीनों, कम से कम अंशुमन और विक्रांत, आने वाले दिनों में अपना सिक्का जमाएंगे और अपने आप को बेहतरीन अभिनेताओं के तौर पर स्थापित करेंगे। और vidhu vinod chopra, दोस्तों, आप जानते हैं 12th Fail की सबसे अच्छी बात क्या है? यह फिल्म चंबल के एक गांव को दिखलाती है और चूंकि मैं मध्य प्रदेश का रहने वाला हूं, तो जब मैं उस सीन को देख रहा था ना, तो मैं उस गांव की खुशबू, उस गांव के लहजे को महसूस कर रहा था। हालांकि vidhu vinod chopra मध्य प्रदेश के नहीं हैं, उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, मगर जिस ऑथेंटिसिटी के साथ उन्होंने चंबल के उस गांव को पिक्चराइज किया है। मगर बात वहां नहीं रुकती, उसके बाद वो मुखर्जी नगर आते हैं। उसके बाद फिल्म का पूरा फील एक डॉक्यू ड्रामा जैसा हो जाता है। आप मुखर्जी नगर के संघर्ष को महसूस करते हैं। जब manoj sharma का किरदार मलकागंज में एक आटे की चक्की में काम कर रहा होता है, और मैं नहीं भूला हूं, वो आटे की चक्की एक सकरी सी गली में होती है। आप जब उस गली में चलते हैं उस फिल्म के अंदर, क्योंकि मैं दिल्ली के उन इलाकों में रहा हूं, मैं वहां से गुजरा हूं, लिहाजा मैं जानता हूं वहां की क्या फीलिंग है। बतौर दर्शक आप उसे महसूस करते हैं और वो 12th fail की जीत है, वो vidhu vinod chopra के स्किल की जीत है। और आप जानते हैं ये मुझे हैरत में क्यों डालता है, क्योंकि देखिए अपनी मुफलिसी के दिन में भी vidhu vinod chopra ने परिंदा जैसी शाहकार बनाई थी, खामोश जैसी गजब की सस्पेंस थ्रिलर बनाई थी। और परिंदा एक ऐसी फिल्म थी जो बहुत कम पैसों में बनी थी और उसके अपने संघर्ष की कहानी है जो मैं कभी आपको बाद में बताऊंगा। मगर परिंदा भी अगर आप उसके कैनवस को देखें ना, जबरदस्त और एक बहुत ही बड़े कैनवस में बनी थी। और परिंदा उसके बाद आने वाली जितनी भी अंडरवर्ल्ड की फिल्में थीं, चाहे सत्या हो, कंपनी हो, सभी फिल्मों के लिए इंस्पिरेशन साबित हुई थी। यह है कंट्रीब्यूशन vidhu vinod chopra का। और मैं बतौर प्रोड्यूसर जो उनकी भूमिका रही है, चाहे वो थ्री इडियट्स हो, संजू हो, मुन्ना भाई, उनकी बात ही नहीं कर रहा हूं। vidhu vinod chopra की जितने भी डायरेक्टोरियल वेन्यूज हैं, 12th fail उनकी सबसे मुकम्मल फिल्म है, शायद परिंदा के बराबर या उससे ऊपर भी। हालांकि मैं जानता हूं vidhu vinod chopra से जो भी पूछता है कि आपकी फेवरेट डायरेक्टेड फिल्म कौन सी है, तो इनकी एक फिल्म थी जिसमें बॉबी देओल थे, जिसका नाम शायद करीब था, वो उसे अपनी फेवरेट फिल्म बताते हैं। हम न जाने क्यों बताते हैं, शायद दिल का कोई तार जुड़ा हो करीब के साथ, या कोई तार उस फिल्म के करीब हो। तो vidhu vinod chopra भी बतौर डायरेक्टर उन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत काम किया दोस्तों। Hats off to 12th Fail, जो इस देश के युवा के लिए एक खूबसूरत इंस्पिरेशन है। मैं आपको मशवरा देता हूं, जाइए इस फिल्म को देखिए, ये निहायत ही खूबसूरत फिल्म है। आप में से जो तमाम युवा हैं, अगर आप जिंदगी में संघर्ष कर रहे हो ना, तो यह आपके लिए बहुत ही खूबसूरत फिल्म है। और जाते जाते दोस्तों, ऑन अ पर्सनल नोट, मैं अक्सर सोचता हूं कि अगर manoj sharma अपने आखिरी अटेम्प्ट में भी सिविल सर्विसेज ना क्लियर कर पाते तो क्या होता? तो जैसा कि उस फिल्म में vikrant massey कहते भी हैं कि मैं स्कूल में जाके टीचर बन जाता, अपने गांव में जाके टीचर बन जाता। आप जानते हैं मेरी बहन है रानू शर्मा, गांव की रहने वाली है। उन्होंने भी सिविल सर्विसेज का मेंस दो बार क्लियर किया था, मगर दोनों बार रानू इंटरव्यू में जाकर अटक गई थी। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि मेरी बहन गांव से आती है, नंबर एक। नंबर दो, अंग्रेजी में उनका हाथ तंग है, जो कि इस फिल्म के अंदर manoj sharma या vikrant massey का जो किरदार था उसमें उनका भी हाथ अंग्रेजी में तंग होता है और वो इस संघर्ष का सामना इंटरव्यू में भी करते हैं। मेरी बहन रानू का भी हाथ जो है वो अंग्रेजी में तंग था। काश उनके इंटरव्यू बोर्ड में भी रानू क्या कंट्रीब्यूशन दे सकती थी एज अ सिविल सर्वेंट, लोगों ने समझा होता। क्योंकि आप जानते हैं इस फिल्म के अंदर manoj sharma जो उनका इंटरव्यू कर रहे होते हैं लोग, उनसे क्या कहते हैं कि मैं एक ऐसी जगह से आया हूं जहां मैंने गरीबी को देखा है, मुफलिसी को देखा है, संघर्ष को देखा है। मैं एक ऐसे स्कूल से आया हूं जहां के टीचर्स अपने स्टूडेंट्स से चीटिंग करवाते थे, फर्रेबाजी करवाते थे। अगर मैं सिविल सर्वेंट बनता हूं तो मैं उस चीज को समझ पाऊंगा और मैं उसमें एक अच्छा योगदान दूंगा। काश यूपीएससी के जो तमाम इंटरव्यूअर्स होते हैं वो इस बात को समझें, वो उन लोगों को जगह दें जो असली भारत से हों, जो असली भारत की समस्याओं को समझते हों। मैं उम्मीद करता हूं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।